हेलो फ्रेंड्स और मेरे प्रिय छात्र छात्राओं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या स्टडी एग्रीकल्चर से कर रहे हैं, और मेरे सम्मानित किसान भाइयों, welcome back my YouTube channel. आप सभी को मेरा सादर प्रणाम।
आज मैं इस वीडियो के माध्यम से बीज शोधन या Seed Treatment या बीज उपचार और भूमि शोधन Soil treatment कैसे करें, इसमें क्या सावधानी रखें और इससे क्या लाभ होता है के बारे में बताऊंगा। किसान भाइयों, आपसे निवेदन है कि वीडियो को पूरा देखें। बीज शोधन भूमि शोधन ठीक उसी प्रकार समझें जिस प्रकार बच्चे के जीवन और भविष्य को संरक्षित रखने के लिए या सुरक्षित रखने के लिए अर्थात रोग बीमारी से बचने के लिए टीकाकरण किया जाता है। ये सबसे प्रभावी और कम लागत का तरीका है। किसान भाइयों, बीज शोधन कर बुआई करने से 60 से 70 प्रतिशत तक रोग बीमारी लगने की संभावना कम हो जाती है, जिससे आपकी पैदावार उच्च गुणवत्ता या फसल का जो दाना है वो चमकीला, सुनहरा, वजनदार अर्थात आपको हाई क्वालिटी क्रॉप प्रोडक्शन मिलेगा, जिसकी मार्केट वैल्यू भी अच्छी होगी, अर्थात आपको मार्केट रेट अच्छा मिलेगा। तो किसान भाइयों, इसको आसान आसानी से समझाने के लिए मैंने इसे दो पार्ट में इस वीडियो में बताया है। फर्स्ट पार्ट, बीज शोधन, बीज उपचार कैसे करें, किससे करें, बीज शोधन में क्या सावधानी बरतें, बीज उपचार के क्या लाभ हो सकते हैं। तो किसान भाइयों, बीज उपचार करने की अनेक विधि हैं और हर विधि का अपना विशेष महत्व है। प्रथम विधि रासायनिक विधि। किसान भाइयों, जिन क्षेत्रों में जीवाणु झुलसा या जीवाणुधारी रोग, इस रोग में पत्ती नोक या किनारे से सूखने लगती है, तो इसके लिए किसान भाइयों, जिन क्षेत्रों में ये समस्या है, जीवाणुधारी रोग या जीवाणु झुलसा की समस्या है, तो वहाँ 25 किलोग्राम धान के बीज के लिए 4 ग्राम स्ट्रेप्टोमाइसिन 40 लीटर पानी में भिगोकर रात भर रख दें और अपनी सुविधानुसार दूसरे दिन पानी से निकालकर छायादार स्थान में रख दें। जमाव या जेई होने पर शाम के समय नर्सरी डालें। अब किसान भाइयों, जिन क्षेत्रों में जीवाणु झुलसा की समस्या नहीं है, वहां आप धान नर्सरी डालने के 7 से 8 घंटे पहले 2.5 ग्राम थीरम या 2 ग्राम कार्बनडाजिम प्रति किलोग्राम बीज से उपचारित कर बीज बोना चाहिए। और बीज ध्यान रहे, शाम के समय बीज बोएं या शाम के समय धान नर्सरी डालें। अब किसान भाइयों, आपके नर्सरी क्षेत्र या बीज सैया क्षेत्र जहां आपको नर्सरी डालनी है में दीमक या अन्य शत्रु कीट का आक्रमण होता है तो आप 2 या 3 एम एल प्रति किलोग्राम बीज की दर से बीज या धान नर्सरी क्षेत्र खेत में स्प्रे कर दें।
इससे आपकी नर्सरी में किसी कीट या इंसेक्ट का आक्रमण नहीं होगा। इसके बाद हमारी दूसरी विधि आती है किसान भाइयों, जैविक विधि। जैविक विधि से बीज शोधन। किसान भाइयों, इस विधि में हम ट्राइकोडर्मा, स्पोर व जीवाणु कल्चर का प्रयोग करते हैं। सबसे पहले किसान भाइयों, हमें जीवाणु कल्चर है क्या के बारे में समझना जरूरी है। तो किसान भाइयों, जीवाणु कल्चर अनेक प्रकार के होते हैं, जैसे KSB culture, Rhizobium culture, azotobacter culture या KSB कल्चर। तो किस तो किसान भाइयों, फास्फोरस की मात्रा का भूमि में स्थिरीकरण करने के लिए PSB कल्चर का प्रयोग करते हैं। नंबर दो, नाइट्रोजन का वायुमंडल नाइट्रोजन से स्थिरी स्थिरीकरण करने वाला कल्चर राइजोबियम कल्चर या एजोटोबैक्टर कल्चर है। और नंबर तीन पर होता है पोटेशियम या पोटास की मात्रा ज़मीन से पौधों को उपलब्ध कराने वाला जैविक कल्चर KSB कल्चर होता है। तो किसान भाइयों, हमें पाँच ग्राम PSB कल्चर, पाँच ग्राम राइजोबियम कल्चर या एजोटोबैक्टर कल्चर तथा पाँच ग्राम KSB कल्चर प्रति किलोग्राम बीज बुआई से 10 से 12 घंटे पूर्व उपचारित कर शाम के समय या सूर्य निकलने से पहले बीज बुआई धान नर्सरी डालनी चाहिए। तो किसान भाइयों, अगर आप जैविक कल्चर से बीज शोधित कर बोते हैं तो यूरिया, डीएपी, पोटास आवश्यकता अनुसार कम मात्रा भी फसल में डालेंगे, तब भी आपकी पैदावार अच्छी रहेगी, वह पैदावार अच्छी होगी, उपयोग भी अच्छा होगा, जो खाद्यान्न उपयोग होगा वो सेहत के लिए अच्छा रहेगा। अब किसान भाई बात करते हैं भूमि शोधन की। तो किसान भाई पार्ट टू आता है हमारा भूमि शोधन। शोधन Soil treatment कैसे करते हैं और इसमें क्या सावधानी हमें रखनी चाहिए, इसके क्या लाभ हैं। तो किसान भाइयों, भूमि शोधन या Soil treatment या भूमि उपचार करने से भूमि में उपस्थित शत्रु कीट, उनके अंडे, बच्चे और रोग व्याधियों से फसलों में होने वाले अग्रिम नुकसान को 60 से 80 प्रतिशत तक कम किया जा सकता है। जैसे खड़ी फसल में या भूमि में दीमक, टर्माइट की समस्या है तो उसके लिए किसान भाई आप बहुत महंगा कीटनाशक डालते हैं, किंतु कुछ समय बाद उसका प्रभाव कम हो जाता है और दीमक दोबारा से आक्रमण करना फसल पर शुरू कर देती है। यह इसलिए होता है क्योंकि दीमक के या रानी मक वो होती है दीमक, वो ज़मीन से तीन से चार फुट नीचे होती है और जो श्रमिक होते हैं वो ऊपर होते हैं। तो जब आप दवाई या इंसेक्टिसाइड का आप प्रयोग करते हैं तो वो ऊपरी सतह पर जो दीमक होती है या दीमक श्रमिक होते हैं तो वो तो मर जाते हैं, लेकिन नीचे जो तीन से चार फुट ज़मीन के नीचे जो दीमक है, जो मादा दीमक है, वो नहीं मर पाती और उसका केवल काम अंडा और बच्चा देने का ही होता है। और जब तक वो दीमक, मादा दीमक नहीं ख़त्म होगी तब तक आपके खेत में दीमक की समस्या का निदान या समाप्त नहीं हो सकती। तो इसके लिए सर्वोत्तम उपाय इसके लिए हमें भूमि शोधन के लिए ढाई किलोग्राम बवेरिया बेसियाना 100 से 120 किलोग्राम गोबर की सड़ी हुई खाद में मिलाकर एक छायादार स्थान पर जूट के बोरे से पाँच से सात दिन के लिए ढककर रख देते हैं और इसमें नमी बनाकर रखें या आवश्यकता अनुसार पानी के छिटके ढेर पर लगाते रहें। छठे या सातवें दिन जब इस ढेर के ऊपर फंगस जैसा दिखाई देने लगे कि तो किसान भाइयों खेत की अंतिम जुताई पर छिटक कर प्रति एकड़ ज़मीन में मिला देते हैं। अब इसके अंदर एक ऐसा बैक्टीरिया पैदा हो जाता है जो केवल दीमक के अंडे बच्चे को एवं मादा दीमक जो ज़मीन सतह से तीन से चार फुट नीचे गहराई पर अंडे देने का कार्य कर रही है, उन सभी को नष्ट कर देता है। यह एक दीमक से बचने का सरल व सस्ता उपाय है। तो किसान भाइयों, बवेरिया बेसियाना ढाई किलोग्राम प्रति एकड़ भूमि शोधन के लिए प्राप्त होता है। इसके अलावा किसान भाइयों, हम ढाई किलोग्राम ट्राइकोडर्मा व ढाई किलोग्राम पीएसबी कल्चर व ढाई किलोग्राम राइजो राइजोबियम कल्चर या एजोटोबैक्टर कल्चर और ढाई सौ ग्राम ढाई किलोग्राम के एस बी कल्चर को 100 से 120 किलोग्राम गोबर की सड़ी हुई खाद में मिलाकर शाम के समय अंतिम जुताई पर एक एकड़ खेत में छिटकवा विधि से भूमि में मिला मिलाने से हमें फास्फोरस, पोटास, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करने वाले सूक्ष्म जीवों की संख्या में वृद्धि होती है तथा भूमि की रोग रोधक क्षमता बढ़ती है। इससे मृदा संरचना में भी सुधार होता है। तो किसान भाइयों, हमें इसमें क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए भूमि शोधन बीज शोधन करते समय? तो हमें मुंह पर मास्क लगा कर रखना चाहिए, हाथों में ग्लव्स या पन्नी चढ़ा कर रखना चाहिए, चश्मा लगाकर बीज शोधन करें और भूमि शोधन करें। तो किसान भाइयों, आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, जैविक कल्चर या ट्राइकोडर्मा या बवेरिया बेसियाना ब्लॉक स्तर पर जो राजकीय कृषि रक्षा इकाई केंद्र है या राज्य कृषि बीज भंडार है वहाँ उपलब्ध है और इस पर सरकार का पिछहत्तर प्रतिशत तक अनुदान भी है और ये बहुत सस्ता, बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है। बहुत आपके लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा। मेरा नेक्स्ट वीडियो धान की उन्नतशील प्रजाति या हाई यील्डिंग वैरायटी के ऊपर होगा। तो फ्रेंड्स और मेरे सम्मानित किसान भाइयों, अगर मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। जिसने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, जिससे नेक्स्ट वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके। तो फ्रेंड्स और मेरे सम्मानित किसान भाइयों, कमेंट बॉक्स में कमेंट या फीडबैक ज़रूर दें। धन्यवाद।